CUET का application form fill करते टाइम स्टूडेंट ने काफ़ी सारी मिस्टेक्स करी हैं, लेकिन जिसमें से कुछ मिस्टेक्स ऐसी जिससे आपको कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला। तो समझते हैं कौन कौन सी मिस्टेक है। स्टूडेंट का सबसे पहला डाउट ये आ रहा है कि सर हमने ना University का नाम ऐड कर दिया था जिसमें मैं एडमिशन लेना नहीं चाहता, तो क्या उसको हम रिमूव कर पाएंगे correction window के टाइम पे? तो देखिए इस वाले पोर्टल के अंदर आपको University का नेम जो है रिमूव करने का ऑप्शन है, तो मोस्ट प्रोबेबली आपको रिमूव करने का ऑप्शन मिलेगा। अगर रिमूव करने का ऑप्शन नहीं मिलता तो भी आप लोगों को घबराने की जरूरत नहीं है। CUET के एग्जाम के थ्रू आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ स्कोर मिलने वाला है। एडमिशन का जो है आपको एडमिशन आपको तभी मिलेगा जब आप उस University का application form फिल करते हैं। तो अगर आप उस University में application form नहीं फिल करना चाहते तो आपकी चॉइस है, कोई परेशान होने वाली बात नहीं है। काफ़ी सारे स्टूडेंट ने अपना application form पहले ही फिल कर दिया था और बाद में चाह रहे हैं कि भाई और भी यूनिवर्सिटीज़ का नाम ऐड करें, तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। आपको University का भी नाम ऐड करने का जो है मौका correction window में मिलेगा। अगर आपसे कोई सब्जेक्ट का जो है सिलेक्शन करना भूल गए थे तो उसका भी आपको सिलेक्शन करने का दोबारा से मौका दिया जाएगा correction window के टाइम पर। तो आप जितने भी चाहे सब्जेक्ट्स अपने ऐड कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने तीन सब्जेक्ट के हिसाब से फीस भरी है तो जितने भी आप सब्जेक्ट अभी और लोगे उनकी फीस आप लोगों को जो है एक्स्ट्रा correction window के टाइम पे पे करनी पड़ेगी। तो अगर आपसे भाई University का नाम एक्स्ट्रा डल गया है उससे परेशान होने की जरूरत नहीं है। अगर आप वहाँ पे एडमिशन नहीं लेना चाहते तो अप्लाई मत करना। लेकिन इस दौरान अगर आप दिल्ली University में एडमिशन ले रहे हैं तो यहाँ पे आप लोगों को एक चीज़ मैं बता देता हूँ, पहले ये Good News की तरह समझो। अगर आपने DU का application, DU का नाम CUET के application form में डाला है तो आप जितने भी कोर्सेज में एलिजिबल होते हो इनके CACS के पोर्टल पे आपको सभी कोर्सेज दिखा दिए जाते हैं कि आप इन सभी कोर्सेज में एलिजिबल हो और आप चाहो तो इनमें भी एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन कुछ यूनिवर्सिटीज़ ऐसी हैं जो कि स्ट्रिक्ट रहती है कि भाई अगर आपने CUET में हमारा नाम नहीं डाला तो आप हमारे अपने जो है application form के लिए भी एलिजिबल नहीं हो हमारे पास अप्लाई करने के लिए। जैसे कि doctor B R Ambedkar University का जो पोर्टल है वो डायरेक्टली इंटीग्रेटेड है CUET के पोर्टल से। सेम DU का भी पोर्टल जो है इंटीग्रेटेड है जो है अपना CUET के पोर्टल से। तो आप लोगों को जो application का नंबर होता है ना वो सीधा लिंक होता है। अगर आपने वहाँ पर University का नाम मेंशन नहीं करा, मैं कोर्स की बात नहीं कर रहा, नाम ही मेंशन नहीं करा, तो आपका जो है इनकी वेबसाइट पर भी जो है रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाता। तो जिस भी University में आप एडमिशन लेना चाहते हो उसका नाम डालो और जिसमें नहीं लेना चाहते तब भी डाल दिया, उससे कोई परेशानी की बात नहीं है। कोई भी डाउट है, क्वेरी है, आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। CUET की तैयारी के लिए आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। एक अप्रैल से हमारा ऑफलाइन बैच स्टार्ट होने जा रहा है, तो जो स्टूडेंट चाहते हैं एनरोल करना, मैंने सारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप हमसे जुड़ के अपनी तैयारी को और भी बेहतर बना सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, thank you so much.